नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel target CivilServices में। तो आज है 24 जून और मध्य प्रदेश के डेली करंट अफेयर में आज हम पढ़ेंगे 24 जून के करंट अफेयर। तो लेक्चर ध्यान से देखिएगा और दोस्तों इसने भी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलिए सबसे पहले डेज देख लेते हैं। 1 जून को हमने मनाया था वर्ल्ड मिल्क डे और 5 जून को हमने मनाया था विश्व पर्यावरण दिवस यानी वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे और 8 जून को विश्व महासागर यानी वर्ल्ड ओशियन डे और विश्व मस्तिष्क ट्यूमर डे और 12 जून को मनाया था हमने विश्व बाल श्रम निषेध दिवस और 14 जून को विश्व रक्तदाता दिवस मनाया था, ठीक है, 14 जून को। 15 जून को वर्ल्ड वाइन डे या ग्लोबल वाइन डे और 17 जून को world day to combat desertification and drought मनाया था और 20 जून को मनाया था हमने विश्व शरणार्थी दिवस यानी वर्ल्ड रेफ्यूजी डे और 21 जून को विश्व योग दिवस और 23 जून को हमने मनाया था विश्व ओलंपिक दिवस यानी इंटरनेशनल ओलंपिक डे। चलिए सबसे पहले कर लेते हैं हमने जो कल करंट अफेयर पढ़े थे उसका रिवीजन, उसके बाद स्टार्ट करेंगे हम आज के करंट अफेयर। तो सबसे पहला क्वेश्चन था हमारा, किस विश्वविद्यालय की तर्ज पर भोपाल में बांसों का ऑक्सीजन पार्क बनाया जाएगा? तो ये किस विश्वविद्यालय की तर्ज पर बनाया जाएगा? तो ये बनाया जाएगा तमिलनाडु कृषि विश्वविद्यालय की तर्ज पर, ठीक है। और बात करें हम यहाँ पर तमिलनाडु कृषि विश्वविद्यालय की, तो इसकी स्थापना हुई थी 1971 को और ये कहाँ पर है? ये कोयम्बटूर में है। और इसके अभी कुलपति कौन है यानी वाइस चांसलर कौन है? तो यह है डॉक्टर सी रामास्वामी। अच्छा, इसके चांसलर कौन है? तो तमिलनाडु के राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित इसके चांसलर है। अच्छा, ये बांसों का पार्क किसके द्वारा बनाया जा रहा है? तो ये बनाया जा रहा है central India formation producer organisation के द्वारा बनाया जा रहा है। इस ऑक्सीजन पार्क के लिए अभी 3 जगह देखी गई है, या तो नीलबड़ में बनेगा या रातीबड़ में बनेगा या इससे सटे जो इंदौर रोड पर स्थापित किया जाएगा इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा, किस जिले के आशीष चांदेरकर को भारत सरकार ने विश्व व्यापार संगठन यानी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के अपने परमानेंट मिशन में निदेशक स्तर के पद पर नियुक्त किया है? तो ये किस डिस्ट्रिक्ट से है? तो ये हमारे मध्य प्रदेश के आर्थिक एवं औद्योगिक राजधानी इंदौर से है। तो इसका आंसर क्या जाएगा? ए हो जाएगा, ठीक है। बात करें हम यहाँ पर डब्ल्यूटीओ की यानी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की, तो इसकी स्थापना हुई थी 1995 में, ठीक है। और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? ये है जेनेवा स्विट्जरलैंड में। इसमें कितनी कंट्री मेंबर है? तो 164 कंट्री मेंबर है। और इसके जो डायरेक्टर जनरल है वो कौन से है? तो एंगोजी ओकोंजो इवेला इसके डायरेक्टर जनरल है। नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा, अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद ने किस संस्थान में आइडिया लैब की स्थापना करने की घोषणा की है? तो ये किस संस्थान में की है? तो ये की है एक्रोपोलिस संस्थान में यानी एक्रोपोलिस इंस्टीट्यूट इंदौर में की है। और देखिए बात करें हम यहाँ पर अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद की, तब all India council for technical education की, तो इसकी स्थापना हुई थी फाइव में और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यू दिल्ली में है। इसके अभी चेयरमैन कौन है? तो अनिल सहस्रबुद्धे इसके चेयरमैन है। वाइस चेयरमैन कौन है? तो एमपी पुनिया इसके वाइस चेयरमैन है। नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा, किस जिले की हंसाबेन राठौर हंगरी में आयोजित विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में भारत का प्रतिनिधित्व करेगी? तो ये किस डिस्ट्रिक्ट की है? तो ये इंदौर डिस्ट्रिक्ट के देवालपुर की है। देखिए बात करें हम यहाँ पर विश्व कुश्ती चैंपियनशिप की, तो ये आयोजित होगी 19 से 25 जुलाई के बीच में, जो हंगरी की राजधानी है बुडापेस्ट, वहां पे आयोजित की जाएगी। और महिला फ्री स्टाइल के संतावन किलोग्राम वर्ग में मध्य प्रदेश की हंसाबेन राठौर भारत का प्रतिनिधित्व करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मध्य प्रदेश में 9200 सीएम राइज स्कूल बनाए जाने के लिए कितने रुपए की राशि की मंजूरी मिल गई है? तो कितने रुपए की राशि की मंजूरी मिल गई? ये लगभग 7000 करोड़ रुपए की मंजूरी मिल गई है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, 6952 करोड़ रुपए। मध्य प्रदेश में अगले तीन साल में 9200 सरकारी स्कूल ऐसे बनाए जाएंगे जिसमें विद्यार्थियों को निजी स्कूल यानी प्राइवेट स्कूलों जैसी सुविधाएं मिले। इसके पहले चरण में यानी इस साल 350 सर्व संसाधन युक्त स्कूल यानी सीएम राइज स्कूल विकसित किए जाएंगे और ये जिला मुख्यालय, विकासखंड और बड़े शहरों में होंगे। और इसके लिए हमारे मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट बैठक में स्कूल शिक्षा विभाग के प्रस्ताव पर 6952 करोड़ यानी लगभग 7000 करोड़ रुपए की मंजूरी मिल गई। और 9200 स्कूलों के माध्यम से प्रत्येक बसाहट के 15 किलोमीटर के दायरे में उच्च गुणवत्ता का स्कूल विकसित किया जाएगा। और पहले चरण में स्कूल शिक्षा विभाग के दो सौ चौवन और आदिम जाति कल्याण विभाग के छियानवे स्कूल। देखिए अभी आदिम जाति कल्याण विभाग का नाम चेंज कर दिया गया है। क्या कर दिया गया है? ये कर दिया गया है जनजाति कार्य विभाग, ठीक है। तो इसके अभी मंत्री कौन है? ये है मीना सिंह मांडवे, इन्होंने अभी चेंज भी नहीं किया है। तो इसके छियानवे स्कूलों को सर्व संसाधन संपन्न बनाया जाएगा और इनमें बावन स्कूल जिला मुख्यालय और दो सौ इकसठ विकासखंड स्तर पर और सैंतीस बड़े नगर या सुविधा विहीन स्थान में स्थापित किए जाएंगे। तो दोस्तों याद रखिएगा, मध्य प्रदेश में कितने सीएम राइज स्कूल बनाए जाएंगे? 9200 सीएम राइज स्कूल बनाए जाएंगे। तो इसके लिए कितने रुपए की राशि की मंजूरी मिल गई है? 6952 करोड़ यानी लगभग 7000 करोड़ रुपए की राशि। इसका पहला सैनिक स्कूल कहाँ खोला गया था? तो ये रीवा में खोला गया था, ठीक है। और मध्य प्रदेश का दूसरा सैनिक स्कूल कहाँ खोला जाएगा? तो ये भिंड डिस्ट्रिक्ट में खोला जाएगा। तो याद रखिएगा, पहला रीवा में और दूसरा भिंड डिस्ट्रिक्ट में। यहाँ पर एजुकेशन की बात आ रही है, मध्य प्रदेश में एजुकेशन की बात करें तो देखिए केंद्रीय सरकार ने सन 2018 से एक इंडेक्स स्टार्ट किया था। कौन सा? Performance grading index. तो दोस्तों इस इंडेक्स में आ, किस स्टेट में एजुकेशन के क्षेत्र में कितना ज़्यादा अधिक कार्य हो रहा है तो उसके आधार पर बनाया जाता है। जब से ये इंडेक्स स्टार्ट हुआ है ना, तो मध्य प्रदेश उसी स्थान पर है जब से ये स्टार्ट हुआ है। मध्य प्रदेश की रैंक अभी तक की इम्प्रूव नहीं हुई है। और बात करें हम मध्य प्रदेश में साक्षरता दर की, तो देखिए मध्य प्रदेश की साक्षरता दर कितनी है? 69.3% है। और भारत की कितनी है? तो भारत की है 73%।
अब बात करें मध्य प्रदेश पुरुष साक्षरता की दर कितनी है तो 78% है। और भारत की पुरुष साक्षरता दर कितनी है? 84% है। मध्य प्रदेश महिला साक्षरता दर कितनी है? 59.2% है। और भारत की जो महिला साक्षरता दर है वो कितनी है? 67.8% है। यहाँ पर आते हैं कि सर्वाधिक साक्षरता प्रतिशत वाला जिला कौन सा है तो ये जबलपुर डिस्ट्रिक्ट है। और देखिए जबलपुर डिस्ट्रिक्ट की साक्षरता दर कितनी है? 81.1% है। और न्यूनतम साक्षरता प्रतिशत वाला जिला कौन सा है तो ये अलीराजपुर है। यहाँ की साक्षरता दर कितनी है तो ये है 36.1%। देखिए सर्वाधिक पुरुष साक्षरता वाला जिला कौन सा है तो ये जबलपुर है। और यहाँ की पुरुष साक्षरता दर कितनी है? 87.3% है। और न्यूनतम पुरुष साक्षरता वाला जिला कौन सा है तो ये अलीराजपुर है। यहाँ की न्यूनतम पुरुष साक्षरता दर कितनी है? 42% है। और बात करें हम यहाँ पर सर्वाधिक महिला साक्षरता वाला जिला कौन सा है तो ये भोपाल है। ठीक है, ये एग्जाम में पूछा भी जा चुका है सर्वाधिक महिला साक्षरता वाला जिला कौन सा है तो ये भोपाल है। और यहाँ की साक्षरता दर कितनी है तो 74.9% है। और न्यूनतम महिला साक्षरता वाला जिला कौन सा है तो ये अलीराजपुर है। और यहाँ की महिला साक्षरता दर कितनी है? 33% है। तो दोस्तों देखिए अगर न्यूनतम में कोई भी आता है तो उसमें अलीराजपुर ही है साक्षरता में। और बात करें सर्वाधिक साक्षरता दर तो एक तो जबलपुर डिस्ट्रिक्ट आएगा, और बात करें सर्वाधिक महिला साक्षरता दर में भोपाल डिस्ट्रिक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में मध्य प्रदेश राज्य नीति एवं योजना आयोग का कार्यकारी उपाध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है तो ये किया गया है श्री सचिन चतुर्वेदी को। तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, Shri Sachin Chaturvedi. अच्छा देखिए हमारे मध्य प्रदेश में राज्य योजना मंडल का गठन कब किया गया था? ये किया गया था 24 अक्टूबर 1972 को। ठीक है, 72 को इसका गठन किया गया था। किसका? राज्य योजना मंडल का। तो राज्य योजना मंडल के प्रथम जो उपाध्यक्ष थे वो कौन थे? तो वो थे दयाशंकर नाथ। और इसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे श्री प्रकाश चंद्र सेठी। और प्रकाश चंद्र सेठी उस टाइम हमारे मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री थे। ठीक है, क्योंकि जो राज्य योजना मंडल के अध्यक्ष होता था वो राज्य का मुख्यमंत्री होता था। तो देखिए प्रदेश में 24 अक्टूबर 1972 को राज्य योजना बोर्ड का गठन किया गया था और 21 सितंबर 2007 को मध्य प्रदेश सरकार ने इसे आयोग का दर्जा देते हुए राज्य योजना आयोग बनाया। फिर इसके बाद देखिए 2020 में मध्य प्रदेश सरकार ने राज्य योजना आयोग का नाम बदलकर राज्य नीति एवं योजना आयोग कर दिया है। और राज्य नीति एवं योजना आयोग का काम प्रदेश के सभी विभागों के बीच समन्वय से जुड़ी हुई योजनाओं के लिए दीर्घकालीन एक्शन प्लान तैयार करने के साथ ही सभी विभागों का प्रचलित नीतियों की समीक्षा करके उनमें बदलाव एवं सुधार के लिए प्रदेश सरकार को सुझाव देना होगा। जैसे हमारे भारत का नीति आयोग है ना, उसी के, के आधार पर गठित किया गया है हमारे मध्य प्रदेश में राज्य नीति एवं योजना आयोग। राज्य नीति एवं योजना आयोग में मुख्यमंत्री अध्यक्ष होंगे। तो अभी इसके अध्यक्ष कौन होंगे? शिवराज सिंह चौहान। हमारा देश का नीति आयोग है उसका अध्यक्ष कौन होता है? तो वो प्रधानमंत्री होता है, ठीक है। और वहीं तीन उपाध्यक्ष होंगे इसमें। इसमें दो विभाग, वित्त विभाग और योजना आर्थिक सांख्यिकी के मंत्री को भी उपाध्यक्ष के रूप में शामिल किया जाएगा। यानी अभी हमारे वित्त मंत्री कौन है? तो ये है जगदीश देवड़ा। योजना एवं आर्थिक सांख्यिकी विभाग भी किसके पास है? तो ये जगदीश देवड़ा के पास है। ये आयोग में कुल छह सदस्य हो गए, जिसमें तीन पदों पर प्रदेश के मुख्य सचिव, प्रमुख सचिव और वित्त एवं प्रमुख सचिव योजना आर्थिकी सांख्यिकी की नियुक्ति की जाएगी और तीन पद मुख्यमंत्री द्वारा नामित किए जाएंगे, जिसमें से एक उपाध्यक्ष पद किसे मिला है? तो ये सचिन चतुर्वेदी को मिला है। ये जब राज्य योजना आयोग था तो उसमें एक उपाध्यक्ष एवं ग्यारह सदस्य होते थे, तो इसको चेंज कब कर दिया गया? तो इसको चेंज 2020 में किया गया था, राज्य नीति एवं योजना आयोग बनाया गया था। अब बात करें हम सचिन चतुर्वेदी की, तो देखिए अटल बिहारी वाजपेयी सुशासन एवं नीति विश्लेषण संस्थान भोपाल के उपाध्यक्ष सचिन चतुर्वेदी को मध्य प्रदेश राजनीति एवं योजना आयोग का कार्यकारी उपाध्यक्ष नामित किया है। और प्रोफेसर सचिन चतुर्वेदी न्यू दिल्ली स्थित स्वायत्त थिंक टैंक विकासशील देशों के लिए अनुसंधान एवं सूचना प्रणाली के महानिदेशक भी रह चुके हैं। इन्हें विकास सहयोग नीतियों और दक्षिण दक्षिण सहयोग से संबंधित मुद्दों पर विशेषता हासिल है और इन्होंने संयुक्त राष्ट्र के खाद्य एवं कृषि संगठन, विश्व बैंक, यूएनएस्केप, यूनेस्को, ओसीडी, राष्ट्रमंडल सचिवालय, भारत सरकार के जैव प्रौद्योगिकी विभाग तथा पर्यावरण एवं वन मंत्रालय के रूप में भी अपनी सेवाएं प्रदान की है। और professor Chaturvedi Reserve Bank of India में बोर्ड ऑफ के सदस्य भी रह चुके हैं। तो याद रखिएगा, अभी अटल बिहारी वाजपेयी सुशासन एवं नीति विश्लेषण संस्थान के जो उपाध्यक्ष है सचिन चतुर्वेदी जी, तो इनको अभी मध्य प्रदेश राजनीति एवं योजना आयोग का कार्यकारी उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक दिन में सत्रह लाख टीके लगाने पर किस राज्य का नाम वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में शामिल किया गया है? तो ये किस राज्य का नाम किया गया है? ये हमारे मध्य प्रदेश का नाम। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number B, Madhya Pradesh. ये है वो सर्टिफिकेट। तो देखिए 21 जून को वैक्सीनेशन महाअभियान स्टार्ट किया गया था, ठीक है। तो उस दिन हमारे मध्य प्रदेश में लगभग 17 लाख टीके लगाने पर मध्य प्रदेश का नाम वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में शामिल किया गया है और लंदन से इसका सर्टिफिकेट भी मिल गया है। और मध्य प्रदेश ने तीन दिन में दूसरी बार 10 लाख से ज्यादा टीके लगाने का रिकॉर्ड बनाया है। देखिए हमारे मध्य प्रदेश में वैक्सीनेशन के महाअभियान के तीसरे दिन भी रिकॉर्ड तोड़ टीके लगे हैं। सरकार ने 10 दिनों में 50 लाख डोज का टारगेट रखा था, जबकि तीन दिन में 27 लाख डोज लगाए जा चुके हैं।
देखिए हमारे मध्य प्रदेश की जनसंख्या कितनी है, तो हमारे मध्य प्रदेश की जनसंख्या है 2011 की जनगणना के अनुसार लगभग 7 करोड़। ठीक है, तो 7 करोड़ में से मध्य प्रदेश में अब तक 1 करोड़ 78 लाख लोगों से ज्यादा वैक्सीन के डोज लगाए जा चुके हैं। इसमें से जो पहला डोज है वो 1 करोड़ 56 लाख को और दूसरा डोज 21 लाख लोगों को लगाया जा चुका है। World book of record Bharat के जो प्रेसिडेंट है संतोष शुक्ला ने भेजे पुष्टि पत्र में कहा है कि मध्य प्रदेश द्वारा टीकाकरण में बनाए गए रिकॉर्ड को रिकॉर्ड बुक में शामिल करने पर संस्था को प्रसन्नता हुई है। में हमारे मध्य प्रदेश में कौन सा जिला टॉप पर है, तो देखिए सबसे टॉप पर है इंदौर डिस्ट्रिक्ट। और एक दिन में सबसे ज्यादा टीकाकरण करने वाला जिला भी कौन सा है, तो वो इंदौर ही है। देखिए इंदौर ने वैक्सीनेशन महाअभियान यानी 21 जून के दिन 2,22,000 प्लस टीके लगाए थे। ठीक है, और कुल टीके इंदौर में कितने लग चुके हैं, तो 21,93,000 कुल टीके लग चुके हैं। और भोपाल दूसरे स्थान पे है, भोपाल में 13,76,000 टीके लग चुके हैं। और ग्वालियर थर्ड स्थान पे है 7,43,000 टीकों के साथ। और जबलपुर फोर्थ स्थान पे है 9 लाख टीकों के साथ। ये में मात्र 1,03,000 टीके लगाए गए हैं। और फिर उसके बाद है श्योपुर डिस्ट्रिक्ट, श्योपुर डिस्ट्रिक्ट में 1,15,000 टीके लगाए गए हैं। और फिर उसके बाद है डिंडोरी, डिंडोरी में 1,24,000 टीके लगाए जा चुके हैं। और पन्ना में 1,26,000 टीके। तो एक दिन में 17 लाख टीके लगाने पर किस राज्य का नाम वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में शामिल किया गया है, तो ये हमारे प्यारे मध्य प्रदेश का नाम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मध्य प्रदेश के किस जिले में फर्नीचर क्लस्टर की स्थापना की जाएगी, तो ये मध्य प्रदेश के मुरैना डिस्ट्रिक्ट में की जाएगी। तो इसका आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण, ग्रामीण विकास, पंचायती राज तथा खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री और मुरैना से सांसद श्री नरेंद्र सिंह तोमर और हमारे मध्य प्रदेश के सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम मंत्री श्री ओम प्रकाश सकलेचा की पहल पर मुरैना में फर्नीचर क्लस्टर की स्थापना के सिलसिले में बुधवार को कृषि भवन में संबंधित अधिकारियों और निवेशकों के बीच हुई बैठक में सकारात्मक माहौल बना है। और देखिए मुरैना जिलों में आरक्षित वन क्षेत्र कितना है, तो ये 50,000 हेक्टेयर है। और संरक्षित वन क्षेत्र कितना है, छब्बीस हजार हेक्टेयर है। ज़्यादातर सबलगढ़ व जौरा ब्लॉक में है। तो मुख्यतः जिन वृक्ष के वन है तो इसमें ज़्यादातर उन लकड़ियों से हम फर्नीचर बनाते हैं। तो फर्नीचर के इस्तेमाल में होने वाली लकड़ियों में देवदार व कटहल भी है, जो मध्य प्रदेश में बहुतायत में पाई जाती है और फर्नीचर उद्योग के विकास में बहुत उपयोगी है। वर्तमान में मुरैना जिलों में उत्पादित लकड़ियों का अधिकांश हिस्सा उत्तर प्रदेश व राजस्थान के फर्नीचर निर्माताओं द्वारा उपयोग में लाया जाता है और वर्तमान में फर्नीचर की काफ़ी मांग है, लेकिन इसे बनाने वाले उद्योग व कारीगर की कमी महसूस होती है। दोस्तों होता यूं है कि देखिए हमारे मध्य प्रदेश में फर्नीचर की लकड़ियां तो बहुत है, लेकिन यहाँ पर उद्योग नहीं है, इसे बनाने वाले कारीगर नहीं है। ठीक है, तो अब हमारे मध्य प्रदेश में ही फर्नीचर क्लस्टर है वो तैयार किया जाएगा, जिससे यहाँ पर उद्योग स्थापित होंगे तो यहाँ के लोगों को रोजगार मिलेगा। केंद्रीय मंत्री श्री तोमर का कहना है कि मुरैना की लकड़ियों से जिले में ही फर्नीचर बनाया जाएगा और यहाँ उद्योग विकसित होने के साथ बड़ी संख्या में स्थानीय लोगों को रोजगार मिलेगा, साथ ही जिले की अर्थव्यवस्था भी बेहतर हो सकेगी। तो याद रखिएगा मध्य प्रदेश के किस जिले में फर्नीचर क्लस्टर की स्थापना की जाएगी, तो ये मुरैना डिस्ट्रिक्ट में। कल का हमारा क्वेश्चन था वर्तमान में मध्य प्रदेश में खेल परिषद के अध्यक्ष कौन है। देखिए ये MPPSC प्री 2012 में पूछा जा चुका है। अगर हम बात करें 2012 की, तो मध्य प्रदेश खेल परिषद के अध्यक्ष कौन थे? ये तुकोजी राव पवार थे, ठीक है। और जो मध्य प्रदेश खेल परिषद के अध्यक्ष होते हैं वो कौन होते हैं? वो मध्य प्रदेश का खेल मंत्री होता है। तो कौन थे 2012 में? तुकोजी राव पवार थे। और अभी मध्य प्रदेश के खेल मंत्री कौन है? यह है यशोधरा राजे सिंधिया है। और यह है यशोधरा राजे सिंधिया, ये अभी मध्य प्रदेश के खेल मंत्री है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number B, Yashodhara Raje Scindia. और ये मध्य प्रदेश की तकनीकी शिक्षा विभाग की भी मंत्री है। और देखिए यहाँ पर हम बात करें यशोधरा राजे सिंधिया की, तो श्रीमती यशोधरा राजे सिंधिया का जन्म 19 जून उन्नीस सौ चौवन को हुआ था और उन्होंने विदेश में शिक्षा अर्जित की है, ये लंदन में पढ़ी है, ठीक। देखिए यशोधरा राजे सिंधिया राजस्थान की जो पूर्व मुख्यमंत्री थी ना वसुंधरा राजे सिंधिया, तो उनकी ही छोटी बहन है। ये यशोधरा राजे सिंधिया राष्ट्रीय पशु कल्याण बोर्ड न्यू दिल्ली की उपाध्यक्ष तथा दिल्ली, दिल्ली के ही एक्वेस्ट्रियन एंड पोलो एसोसिएशन के उपाध्यक्ष भी रह चुकी है। श्रीमती सिंधिया 2003 में विधानसभा सदस्य निर्वाचित हुई और इन्हें 4 दिसंबर 2005 को मध्य प्रदेश राज्य के मंत्री परिषद में मंत्री के रूप में सम्मिलित किया गया। और श्रीमती सिंधिया वर्ष 2009 में ग्वालियर से सांसद भी चुनी गई। और श्रीमती सिंधिया वर्ष 2013 में शिवपुरी विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र से सदस्य निर्वाचित हुई। वर्ष 2018 में शिवपुरी विधानसभा क्षेत्र से निर्वाचित हुई। और दोस्तों आज के लिए आपका क्वेश्चन है, उदयगिरी की गुफाएं मध्य प्रदेश के कौन से जिले में है? तो ये आपको पूरी डिटेल में बताना है और ये MPPSC 2016 में पूछा जा चुका है। और दोस्तों ये है हमारा Telegram Channel, ठीक है। अगर आपको हमारे वीडियो का प्रॉपर नोटिफिकेशन चाहिए तो आप हमारा Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हो। और Telegram Channel पर आप डेली होगा 20 क्वेश्चन का क्विज, ठीक है। तो इसमें भी पार्टिसिपेट ज़्यादा से ज़्यादा लोग करिए। अगर हम क्यूज लेंगे और ज़्यादा लोग पार्टिसिपेट करेंगे तो उसको कंटिन्यू रखेंगे, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग पार्टिसिपेट करिएगा। Telegram Channel की लिंक आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Thank you so much for watching this video.